नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9NEWS। SPN9NEWS में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ नेहा। आपको बता दें कि अगले साल 2024 में लोकसभा का चुनाव है। लोकसभा चुनाव के लिए यहां पर तमाम पार्टियां और देश की सबसे बड़ी दो पार्टियां जमीन पर उतरी हुई है। एक तरफ कांग्रेस तो दूसरी तरफ बीजेपी यानी कि भाजपा। इस वक्त देखा जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी तमाम तैयारियों में यहाँ लगी हुई है, जमीनी मुद्दों पर काम कर रही है। लेकिन इसी बीच आपको बता दें कि यहाँ 2024 को लेकर यहाँ जो रामदेव है उनकी एक भविष्यवाणी सामने आई है। 2024 को लेकर रामदेव ने यहाँ एक बड़ी भविष्यवाणी की है। आपको बता दें कि इस दौरान रामदेव ने जो इंडिया गठबंधन बना है उस पर भी कहीं ना कहीं तंज कसा है। उनका कहना है कि जो इंडिया गठबंधन बना है वो कहीं ना कहीं संत समाज से नफरत करते हैं और संत समाज से नफरत करने वाले लोग 2024 में जीत नहीं पाएंगे, ऐसा यहाँ पर रामदेव कहते नजर आए हैं। इसी के साथ आपको बता दें कि जो सनातन को गालियां दे रहे हैं, सनातन को खत्म करने की बात कर रहे हैं, 2024 में वो खत्म हो जाएंगे, उनका सबका मोक्ष हो जाएगा। और इसी के साथ इसमें से कुछ भूत पिशाच राक्षस ब्रह्म राक्षस बन सक-, सकते हैं, दूसरे तीसरे लोक में पहुंच जाएंगे। ऐसा यहाँ पर जो योग गुरु है रामदेव वो कहता न, कहते नजर आए हैं, क्योंकि देखा जा रहा है कि 2024 को लेकर जो एक नया गठबंधन यहाँ नजर आ रहा है, इंडिया गठबंधन, उसको लेकर यहाँ ये चर्चा सामने आ रही है। आपको बता दें कि इंडिया आईएनडीआई गठबंधन बना है जो यहाँ सत्ता पार्टी यानी कि भाजपा पर कहीं ना कहीं तंज कसता नजर आता है। हालांकि आपको बता दें कि कोई भी चुनाव आता है तो आरोप प्रत्यारोप का दौर हमेशा चलता ही रहता है और यह आरोप प्रत्यारोप का दौर एक दूसरी पार्टी के ऊपर होता है। कभी यहाँ भाजपा कांग्रेस के ऊपर तंज कसती है तो कभी, अ, कांग्रेस यहाँ भाजपा के ऊपर तंज कसती नजर आती है। लेकिन क्या इस बार 2024 के चुनाव में इंडिया गठबंधन भारी पड़ेगा सत्ता पार्टी पर? ये सवाल हम आपके लिए छोड़कर जा रहे हैं। इस सवाल का जवाब हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। फिलहाल के लिए इतना ही, फिर आपसे मुलाकात होगी किसी दूसरे मुद्दे पर। तब तक के लिए देखते रहिएगा SPN9NEWS। धन्यवाद।